कश्मीर घाटी में सर्दी इतनी पड़ती है कि अलाव, हीटर और गर्म कपड़े भी कभी-कभी काम नहीं आते। इसलिए हमाम घाटी के लोगों के लिए बड़ी जरूरत बन गए हैं। कमरे में तराशे गए चूना पत्थर के स्लैब खोखले फर्श पर रखे जाते हैं और सीमेंट से जोड़कर बनाए गए ईंटों के खंभे स्लैब को थामे रखते हैं। इससे कमरा गर्म बना रहता है।
कश्मीर में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमाम की। हमाम में कुछ खूबियाँ हैं जो बाकी जो हीटिंग इक्विपमेंट्स हम यूज़ करते हैं आज उनमें नहीं है। हमाम रिलायबल है, पावर सप्लाई से कनेक्टेड नहीं है और इसमें बहुत और भी खूबियाँ हैं, जैसे इससे हम अपना सर्द पानी गर्म भी कर सकते हैं और वो पानी हम यूज़ भी कर सकते हैं। और भी खूबियाँ हैं। हमाम कश्मीर में बहुत टाइम से यूज़ होता आ रहा है। ये तो मुग़ल दौर से इसका सिलसिला मिल रहा है। तो हमें बहुत अच्छा लगता है हमाम में बैठना, क्योंकि ये हमें कंफर्ट देता है। हमारे बुज़ुर्गों को प्रॉब्लम नहीं होती है, हमारे बच्चों को प्रॉब्लम नहीं होती।
कश्मीर में हमाम है, इसलिए ज़रूरी था कि यहाँ सर्दी का मौसम है, 2-3 महीने ज़्यादा था, माइनस यहाँ लगता है, माइनस की वजह से बूढ़ा है, कोई बीमार है, उसकी बिल्कुल 100% ज़रूरत ये हमाम था। एक बार जलाते हैं ये 12 घंटे, 15 घंटे, 18 घंटे गर्म बिल्कुल रहता है।
कमरे को गर्म बनाए रखने के लिए फर्श पर रेत, कांच के टुकड़े और पत्थर बिखरे होते हैं। छोटा लोहे का दरवाजा हमाम में घुसने के लिए होता है और कमरे के पीछे जलाने के लिए लकड़ी रखी जाती है, ताकि जो आग कमरे के पीछे के एरिया में लगाई जा रही है उससे गर्मी छत तक बनी रहे।
का पत्थर होता है जो हम स्पेशली इस कमरे में लगाते हैं, जो हमाम का कमरा होता है वो 4 इंच मोटा होता है और स्पेशली कश्मीर में डिज़ाइन किया हुआ होता है। ये यहाँ अथवाजन या पांचुक और सदरकूट में मिलता है। ज़्यादातर यही दो इलाके इसके लिए मशहूर हैं। ये जो इसका जो पत्थर है इसको 3 घंटे लगते हैं लगभग गर्म होने में। उसके बाद इसकी ये खूबी है कि अगर और लकड़ी ना जलाई जाए ये पूरा दिन गर्म रहे।
करीब एक दशक पहले तक हमाम खासतौर पर मस्जिदों में हुआ करते थे। लोग वहां गर्माहट लेने के लिए पहुंचते थे। हालांकि पिछले कुछ साल में लोगों ने घरों में ही हमाम बनवाने शुरू कर दिए हैं। नए घर ज्यादातर कंक्रीट से बने होते हैं और पारंपरिक लकड़ी और मिट्टी के घरों के मुकाबले ज्यादा ठंडे रहते हैं।
उसमें क्या होता है, सब एक जगह बैठते हैं और आराम से बैठते हैं और आपको कपड़े भी कम लगाने पड़ते हैं, उसमें कपड़े बिल्कुल बहुत ही कम, फिरन बिल्कुल यूज़ नहीं करना पड़ता है।
कहा जाता है कि हमाम की शुरुआत टर्की या मध्य एशिया से हुई थी और फिर अफगान इसे कश्मीर लेकर आए।